अंदर जो बच्चे अंदर फंसे उनको देखो ना कैसे फंसे हैं, कैसे रह रहे हैं। अंदर की स्थिति अभी बात करा रहे, बात कर रहे, हम वो बोल रहा है, अब अंदर कैसे पता चलेगा बताओ? फोन से कैसे ऐसे पता, थोड़ी पाइप से बात कर रहा है ना, जब तक आप फिजिकल नहीं देखते हो कोई कैसे पता चलेगा?
किसी चीज की जरूरत हो तो बताइए।
मलबे के माध्यम से ड्रिलिंग के लिए बरमा मशीन को स्थापित करने के लिए सुरंग के अंदर एक मंच तैयार करने में दिन का अधिकांश समय व्यतीत हो गया। सुरंग का दौरा करने और साइट पर अधिकारियों से परिचालन के बारे में जानकारी लेने के बाद अगर सब कुछ योजना के मुताबिक हुआ होता तो फंसे हुए मजदूरों को बुधवार तक निकाल लिया जाएगा।
आराम से निकल जीबो। हाँ, आराम से निकल जीबो, कोनो चिंता के बात नहीं है।
हम देख रहे हैं क्या काम हुआ, मशीन आई है 5 बजे वाला मशीन आ गई, ठीक है मशीन आ गई, हम देख रहे हैं क्या काम हो गया, पर मशीन हो गई, पाइप फिट हो रहा है, कभी बोला वेल्डिंग चल रही है, इधर पे पाइप बाहर के बाहर ही खड़े हो, एक पाइप अंदर नहीं गया। अब रात को 12 बजे तक देखा कोई काम नहीं हुआ इधर, कल पूरे काम नहीं कर पाए। ये तो गरीबों के बच्चे जो मतलब ये है कि उनका कोई नहीं देख रहा, किसी नेता किसी और हो तो बच्चा होता ये कम निकल जाते। ये किसी आजकल इतना तो साधन है, सुविधा है कि ये बड़े हेलीकॉप्टर कोई भी मशीन यहाँ निकाल सकता है। कितनी ये मशीन आई, 5 3-4 मशीन आई लगी 3-4 दिन में, तीनों मशीन फेल हो गई है ना, तीनों मशीन। ऐसे कैसे मशीन आई? इतने इंजीनियर बने, लाखों में एक इंजीनियर बनता है, पूरे इंजीनियर फेल है इधर। किसी इंजीनियर ने वाले काम ठीक ढंग से नहीं किया इधर, सब पैसा ले रहे, मजे ले रहे हैं। रात को इधर आए थे हम देख रहे थे 8 बजे 10 बजे तक कोई इधर नहीं था, डीएम एसडीएम कोई नहीं था, केवल सीओ साहब घूम रहे थे भाई, कोई नहीं था इधर। सबकी जिम्मेदारी है यहाँ रहना, बिस्तर लगाए अपना यहाँ रहो, अपना कमरा ले। यहाँ जैसे हम देर ठंड मर रहे थे, जैसे अंदर बच्चे हैं जो 4 दिन से परेशान है, उनका कौन देख रहा है, उनके बारे में कोई सोचा है क्यों बोले निकाले, कौन निकाले, कहाँ निकाला अभी तक, क्यों नहीं निकाले 4 दिन से? 4 दिन ऐसे नहीं, कोई काम नहीं, कोई चाहे तो हो सकता है।
मेरा नाम आकाश नेगी है, मैं कोटद्वार का रहने वाला हूँ। मेरे पापा यहाँ सुपरवाइजर है इस कंपनी में। अभी जो अंदर टनल में फंसे हुए, वहाँ अभी अंदर गया था मैं, बात की तो प्रोग्रेस तो कुछ नहीं हो रहा वहाँ पर। अभी जो कल देखा मैंने वही आज हो रहा था। वैसे बोल रहे कि मशीन ख़राब हो गई, उस वो पाइप चला के अंदर, पर मैंने ऐसा कुछ नहीं देखा अभी।
भूस्खलन के कारण ऊपर से ताज़ा मलबा गिरने से बचाव कार्य प्रभावित हुआ, जिससे भगदड़ जैसी स्थिति पैदा हो गई और दो मजदूर घायल हो गए। सूत्रों ने बताया कि उन्हें सुरंग के पास बनाए गए अस्थायी अस्पताल में भेजा गया। उन्होंने बताया कि हालांकि चोटें मामूली थी, लेकिन इससे बचाव कार्य प्रभावित हुआ।
सर अब मशीन पे थी, मशीन खराब होगी, अब दूसरी मशीन आ रही है तो उसका देखेंगे क्या बनता है। जी सर।
दिल्ली से बड़ी मशीनें मौके पर भेजी जाएंगी, जिससे मजदूरों को जल्द ही सुरंग से बाहर निकाला जाएगा।
परेशान मत हो कि बहुत लोग बात तरह के बचावे खातिर। आराम से निकल जीबो।
हाँ, चिंता के बात नहीं है।